अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Welcome back to our new video. तो लास्ट वीडियो में भी हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग ही देख रहे थे, तो इस वीडियो में भी मज़ीद हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग के जो टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए आज इस वीडियो में देखते हैं डुप्लीकेट वैल्यू का। तो डुप्लीकेट वैल्यू हम किस तरह डाटा में से फाइंड कर सकते हैं और किस तरह हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग के अंदर अपना जो है डुप्लीकेट वैल्यू के फंक्शन को हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये डाटा हमारे पास सामने दिया गया हुआ। डुप्लीकेट का मतलब ही है कि एक वैल्यू एक जैसी दो वैल्यू मौजूद हों, यानी कि डुप्लीकेट हो, एक जैसा दूसरा भी हो तो वो यानी कि डुप्लीकेट होता है। अब हमारे पास एक डाटा दिया गया, हमने उसमें से डुप्लीकेट वैल्यू ढूंढनी है। तो अगर हम वन बाय वन देखेंगे तो हमें अगर फॉर एग्जांपल इधर हमने दस देखा है, अब इस तरह डाटा नीचे ढूंढते जाएंगे ढूंढते जाएंगे, हमें फर्स्ट वाली वैल्यू भूल जाएगी कि ऊपर कौन सी थी या वो दोबारा रिपीट हुई है कि नहीं हुई। तो इस तरह मैनुअली हमें हमारे लिए डाटा ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हमने duplicate values को हाईलाइट करना है या ढूंढना है तो वो सिंपल हम डुप्लीकेट वैल्यू के कंडीशनल फॉर्मेटिंग फंक्शन के ज़रिए ढूंढ सकते हैं। तो हम हम अपने डाटे को इस तरह सेलेक्ट करते हैं, जस्ट जाके हमने सिर्फ डुप्लीकेट वैल्यू के ऊपर क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो ये देखें आपके सामने हमारी जो डुप्लीकेट वैल्यूज है वो हाईलाइट हो गई, ठीक है। तो इस तरह हम अपने किसी भी तरह के डाटे के बड़े से बड़े डाटे में से अपने duplicate values को फाइंड कर सकते हैं कि टेन जो है ये डुप्लीकेट है, ये इसमें यानी कि तीन दफ़ा मौजूद है, ये डुप्लीकेट है। अब हम इसमें से दोबारा डाटे को सिलेक्ट करते हैं और अपने क्लियर रूल्स कर लेते हैं। दोबारा जाके अब हमने डुप्लीकेट किया था, अब हम कर लेते हैं ये ड्रॉप डाउन इधर दी गई है यूनिक वैल्यू, यानी कि जो सिर्फ सिंगल टाइम डाटे में मौजूद है वो हाईलाइट हो जाए। हमने इसके ऊपर क्लिक किया, ओके कर दिया। ये देखिए अब हमारे सामने हमारी जो भी सिंगल यानी यूनिक वैल्यू थी वो हाईलाइट हो गई। जो हाईलाइटेड डाटा है यानी कि ये डाटे में सिर्फ सिंगल टाइम मौजूद है और जो हाईलाइट नहीं है यानी कि ये डुप्लीकेट है, यानी ये तीन दफ़ा इस डाटे में मौजूद है। तो ये तो हमने देख लिया नंबर्स के हवाले से। तो अब हम देख लेते हैं ये हमारे पास कोई टेक्स्ट लिखी हुई है कि इसको हम किस तरह हाईलाइट कर सकते हैं। सेम उसी तरह डाटे को सिलेक्ट करेंगे, कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाके हम करेंगे डुप्लीकेट वैल्यू। तो देखें आपके सामने ये सारी duplicate values हाईलाइट होगी। जो हाईलाइट हुई हैं इसका मतलब है ये कि डुप्लीकेट है। जैसे यस यस ये भी मौजूद है, नो नो ये भी मौजूद है, पाक पाक ये भी मौजूद है, लाहौर लाहौर ये भी मौजूद है। और एक ये सिर्फ एम यू एल ये नहीं था, यानी ये सिंगल टाइम वैल्यू मौजूद है, ये डुप्लीकेट नहीं है, तो इसलिए उसने उसको हाईलाइट नहीं किया। जैसे ही हम इसके ऊपर यूनिक के ऊपर क्लिक करेंगे, देखें आपके सामने उसने डाटे को यूनिक वैल्यू को हाईलाइट कर दिया, क्योंकि अब हमने यूनिक का फंक्शन अप्लाई कर दिया था। तो इस तरह करके हम किसी भी डाटे में से अपनी डुप्लीकेट वैल्यू को रिमूव कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप एक काम कर रहे हैं, आपके पास कोई भी डाटा बार बार आ रहा है, आप किसी चीज़ में एंट्री कर रहे हैं, एक क्रिटिकल वर्क कर रहे हैं, उसमें देख रहे हैं कि कोई भी चीज़ डुप्लीकेट ना हो जाए, कोई कुछ लोग या स्टूडेंट आपके साथ डाटा शेयर कर रहे हैं कि वो नंबर जो एक स्टूडेंट ने आपको भेज दिया वो दूसरा ना भेजे, जो एक का रोल नंबर है वो दूसरे के पास ना हो, तो वो इस तरह भी आप अपना कर सकते हैं। वो हम क्या करेंगे, फॉर एग्जांपल ये मैं एक डाटा इतनी रेंज सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसके ऊपर आकर मैं अप्लाई कर देता हूँ कंडीशनल के डुप्लीकेट वैल्यू, ठीक है, कि जहाँ पे भी डुप्लीकेट वैल्यू हो वह हाईलाइट हो जाए। अभी देखें आपके सामने ये खाली था, कुछ भी नहीं। मैं इधर लिख लेता हूँ फॉर एग्जांपल येस, जैसे ही मैंने येस लिखा उसने कुछ भी नहीं किया, मैंने लिख दिया नो, कुछ भी नहीं किया। मैं लिख देता हूँ पाक, उसने कुछ भी नहीं किया। मैं लिख देता हूँ एम यू एल, ठीक है। ये देखें क्योंकि अभी हमने सिर्फ सिंगल सिंगल एंट्री की है तो इस वजह से वो हाईलाइट नहीं की। जैसे ही मैं आपके सामने येस लिखूँगा, ठीक है, देखें दोनों वैल्यूज़ जो क्या कहते हैं वो हाईलाइट होगी। मैं जैसे ही नो लिखूँगा, देखें आपके सामने वैल्यूज़ हाईलाइट होगी। इस तरह करके आप अपने डाटे के ऊपर पहले ही कॉलम के ऊपर आप इस तरह डुप्लीकेट वैल्यू की कंडीशनल फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं ताकि आप किसी भी डाटे की एंट्री करें। फॉर एग्जांपल एक किया उसने कुछ भी नहीं, जैसे दोबारा ही मैंने एक किया उसने उसको हाईलाइट कर दिया। फॉर एग्जांपल आप किसी से डाटा ले रहे हैं, एक बंदे ने वो आपको डाटा भेज दिया है, वो कोड हो सकता है फॉर एग्जांपल पाँच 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 एक कोड था, अब वो यूनिक है आपके पास। दोबारा किसी दूसरे से आपने डाटा मंगवाया, उसने भी आपको वही भेज दिया, तो ये डुप्लीकेट है। तो आप उस बंदे को दोबारा कह सकते हैं कि आपने जो डाटा भेजा है वो डुप्लीकेट है, काइंडली आप यूनिक डाटा भेजें। तो इस तरह करके आप अपने डाटे को मज़ीद सिक्योर और यूनिक बना सकते हैं। अपनी जो भी गलती है या सिस्टम में से बग रिमूव करने हैं, जिस डाटे के ऊपर आप वर्क कर रहे हैं उसको ऑथेंटिक बनाने के लिए इस तरह आप काम कर सकते हैं, ठीक है। ये वीडियो आपको पसंद आएगी उम्मीद करता हूँ। प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा, बार बार चीज़ों को करके देखिएगा, ख़ुद से अपना डाटा बनाइएगा, उस डाटे के ऊपर हर तरह की कंडीशन आप अप्लाई करके देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।